नमस्कार, मैं हूं मोनिका जायसवाल और आप देख रहे हैं India News Rajasthan की खास पेशकश 33 जिले 33 खबर। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और नेता राहुल गांधी को ईडी ने नोटिस जारी किया है। इसी को लेकर कांग्रेस ने सोमवार को देश भर में प्रदर्शन करेगी और आपको बता दें कि प्रदेश में प्रदर्शन में भाग लेने के लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत दिल्ली पहुंचे हैं। इस दौरान दिल्ली एयरपोर्ट पर वे मीडिया से मुखातिब हुए। उन्होंने इस दौरान क्या कुछ कहा, सुनिए।
कि राहुल गांधी और सोनिया गांधी जी ने जिस प्रकार एक मैसेज दे रखा देश के अंदर, हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, हम विचारधारा के आधार पर लड़ाई लड़ेंगे विपक्ष में रह करके। आज सारी एजेंसियां जो है, चाहे वो CBI, income tax, ED, DRI, judiciary, सब पे इतना दबाव बना रखा है इन लोगों ने। निष्पक्ष होकर कोई काम करना चाहें तो।
कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और नेता राहुल गांधी को ईडी ने नोटिस जारी किया। इसको लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता गौरव वल्लभ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस दौरान पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा मौजूद रहे। प्रवक्ता गौरव ने क्या कुछ कहा, सुनिए।
कांग्रेस पार्टी ने खुलेआम बोला कि हम पंडित नेहरू और सरदार पटेल के विजन को हम मरने नहीं देना चाहते और ना मरने देंगे। हमने उसको ऋण दिया, बाकायदा अकाउंट्स में बता के ऋण दिया। वो समाचार पत्र वापस नहीं पैसा दे पा रहा तो यंग इंडिया लिमिटेड ने एसोसिएटेड जर्नल्स लिमिटेड के शेयर्स लिए। अब कांग्रेस पार्टी ने शेयर्स क्यों नहीं लिए? क्योंकि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी किसी फर्म के शेयर्स नहीं ले सकती, इसलिए एसोसिएटेड जो यंग इंडिया लिमिटेड है उसने एसोसिएटेड जर्नल्स के शेयर्स लिए, क्योंकि जो 90 करोड़ का कांग्रेस पार्टी ने ऋण दिया था उसके पास वो चुकाने को पैसा नहीं था। तो अब सवाल ये है कि जब एक पैसा भी बाहर नहीं निकला, जब एक पैसा भी कांग्रेस पार्टी या कांग्रेस पार्टी के कोई भी लीडर के पास गया नहीं, तो ये किस बात का नोटिस है? क्या देश में कानून का, कानून की प्रावधान को मानना का के लिए ये नोटिस दिया जा रहा है? श्रीमती सोनिया गांधी जी, श्री राहुल गांधी जी और हमारे नेतृत्व का इरादा बड़ा स्पष्ट है, लड़ेंगे और हराएंगे झूठ को।
कांग्रेस विधायक सचिन पायलट ने लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ऐसा संभव नहीं है कि पूरे देश में किसी भी भाजपा नेता ने ऐसा कोई काम न किया हो जो उस पर छापा डाला जाए। उन्होंने कहा कि सोमवार को दिल्ली में राहुल गांधी के साथ सभी सांसद, कार्य समिति के सदस्य और प्रमुख नेता जाएंगे। सोमवार को राहुल गांधी ईडी के समन के जवाब में खुद को पेश करेंगे। पिछले सात से आठ सालों में ऐसी कोई संस्था नहीं है जिसका दुरुपयोग न किया गया हो।
मैं जानता हूं कि लोग अब धीरे धीरे उसको तुलना कर रहे हैं, दस साल यूपी की सरकार के और आठ साल के एनडीए की सरकार के। आप देख लीजिए, मुद्रास्फीति देख लीजिए, महंगाई देख लीजिए, रोजगार देख लीजिए, कुपोषण देख लीजिए, पत्रकारों पत्रकारों की जो स्वतंत्रता है उसको देख लीजिए। हर जगह देश और विदेश की एजेंसियां भारत को कम आंक रही हैं। ये चिंता का विषय है सबके। कोई संस्था हो, कोई संगठन हो, कोई सरकार हो, कोई पार्टी हो, किसी भी व्यक्ति को इस देश के कानून को हाथ में लेने का अधिकार नहीं है। किसी मजहब का व्यक्ति हो, किसी पृष्ठभूमि का हो, कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता है। लेकिन मैं, हमें ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं जो कमियां हैं छुपाने के लिए इस प्रकार की चीज़ों को ज़्यादा प्रकाश डाला जाता है ताकि लोगों का दिमाग और ध्यान उसमें केंद्रित रहे।
और जयपुर से badi khabar, जहां पर वकील के आत्मदाह का मामला सामने आया है, जिसके बाद एसडीएम राकेश कुमार पर गाज गिरी और एसडीएम राकेश को निलंबित कर दिया गया। कार्मिक विभाग ने एक आदेश जारी किया है और इस आदेश के मुताबिक एसडीएम राकेश कुमार पर गाज गिरी है, उन्हें कार्य से निलंबित किया गया है। तस्वीरें आप देख रहे हैं। कार्मिक विभाग ने आदेश जारी किया और इस आदेश के मुताबिक एसडीएम को निलंबित कर दिया गया है वकील आत्मदाह के मामले में। आपको बता दें कि वकील ने आत्मदाह किया था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। इस पूरे मामले में एसडीएम राकेश कुमार पर गाज गिरी और उन्हें निलंबित कर दिया गया। तो कार्मिक विभाग ने आदेश जारी कर एसडीएम राकेश को निलंबित किया है। वकील आत्मदाह से जुड़ा ये मामला, जिसमें अब एसडीएम पर गाज गिरी और आपको बता दें कि इस पूरे मामले में एसडीएम राकेश को निलंबित कर दिया गया। तो वकील ने आत्मदाह की थी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया था, जिसके बाद वकील की मौत हो गई थी और इस पूरे मामले में एसडीएम को निलंबित कर दिया गया है। आपको बता दें कि कार्मिक विभाग ने आदेश जारी किया और इस आदेश के मुताबिक एसडीएम राकेश को निलंबित किया गया है। तो जयपुर से ये बड़ी जानकारी, जहां पर एसडीएम पर गाज गिरी। आपको बता दें कि वकील आत्मदाह से जुड़ा ये मामला, जिसमें एसडीएम राकेश को निलंबित कर दिया गया है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने चूरू के सुजानगढ़ में हुई सड़क दुर्घटना में चार लोगों की मौत पर दुख व्यक्त किया। शोकाकुल परिजनों के प्रति गहरी संवेदनाएं व्यक्त की। वहीं उपखंड अधिकारी सुरेंद्र राजपुरोहित भी मृतकों के परिजनों से मिले और उनको प्रशासनिक सहायता का भरोसा दिलाया।
तो सड़क हादसे में चार लोगों की मौत हुई है। आपको बता दें कि इस पूरे हादसे में सीएम अशोक गहलोत ने गहरा दुख व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि शोकाकुल परिजनों के प्रति मेरी गहरी संवेदनाएं हैं। मृतकों की आत्मा को ईश्वर शांति दे, यही प्रार्थना करता हूं। प्रशासनिक सहायता का भी सीएम अशोक गहलोत ने परिजनों को भरोसा दिलाया है। आपको बता दें कि इस पूरे सड़क हादसे में चार लोगों की मौत हो चुकी है। इस पूरी घटना पर सीएम ने गहरा दुख व्यक्त किया। इसी के साथ उन्होंने उपखंड अधिकारी से मुलाकात की और साथ ही कहा कि परिजनों को हर सहायता उपलब्ध कराई जाएगी, परिजनों को हिम्मत बंधाई। इसी के साथ सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि शोकाकुल परिजनों को ईश्वर शक्ति प्रदान करे और मृतकों की आत्मा को शांति दे। तो उपखंड अधिकारी ने सभी मृतकों के परिजनों से मुलाकात की है और साथ ही हर संभव मदद का भरोसा भी दिया है। राजस्थान पर्यटन विकास निगम के अध्यक्ष धर्मेंद्र राठौर अजमेर दौरे पर रहे और इस दौरान उन्होंने मोदी सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार अपने राजनीतिक विरोधियों को दबाने के लिए केंद्रीय जांच एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। इससे जांच एजेंसियों की विश्वसनीयता पर सवाल खड़े होते हैं। वहीं उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार की इस तरह की ओछी हरकतों से कांग्रेस का सिपाही न तो डरा है न ही डरेगा। तो राठौड़ ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। इसी के साथ उन्होंने कहा कि एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है, इससे एजेंसियों पर भी निशाने खड़े होते हैं और साथ ही उनकी विश्वसनीयता पर भी सवाल खड़ा होता है। इसी के साथ उन्होंने कहा कि जांच एजेंसियों की विश्वसनीयता लगातार खत्म होती जा रही है और लगातार जिस तरीके से केंद्र सरकार काम कर रही है ये पूरी तरह गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए और ये जो भी कर ले कांग्रेस न तो डरी है और न ही डरेगी और न ही कांग्रेस झुकेगी। राज्यसभा सांसद किरोड़ी लाल मीणा सवाई माधोपुर के बामनवास दौरे पर हैं और इस दौरान किरोड़ी लाल मीणा ने बड़ीला में आयोजित कन्हैया दंगल और धार्मिक कार्यक्रम में शिरकत की। कार्यक्रम के दौरान युवा नेता अनंत के नेतृत्व में मीणा का भव्य स्वागत हुआ। इस दौरान स्थानीय लोगों ने सांसद को तलवार भेंट की और साफा बांधकर स्वागत किया। वहीं संबोधित करते हुए डॉक्टर मीणा ने धार्मिक आयोजनों को सामाजिक समरसता का आधार बताया।
उन्होंने कहा कि बामनवास क्षेत्र से वो पूर्व में विधायक रहे हैं और यहाँ के लोगों से उनका विशेष जुड़ाव रहा है। पांच साल पुराने राजकार्य में बाधा और मारपीट के मामले में केशोराय पाटन विधायक चंद्रकांता मेघवाल रविवार को महावीर नगर थाने पहुंचे। दो बार नोटिस दिए जाने के बाद जब विधायक नहीं पहुंची तो पुलिस गिरफ्तारी की तैयारी कर रही थी, जिसके बाद कोर्ट से चंद्रकांता मेघवाल को राहत मिली। कोर्ट से गिरफ्तारी पर रोक लगाने के बाद रविवार को चंद्रकांता मेघवाल खुद ही थाने गई, जहां मामले को लेकर उनसे पूछताछ की गई। आपको बता दें कि इस प्रकरण के संबंध में पूछताछ की गई। वहीं इस पूरे मामले में कोर्ट ने गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है। पूरे प्रकरण की जांच शुरू कर दी गई है।
20 फरवरी 2017 को एक घटना घटित हुई थी जिसमें कोटा शहर के सभी जगह के मेरे राजनीति रामगंज मंडी विधानसभा क्षेत्र के जहाँ से मैं पूर्व में विधायक थी, जिस तरह से कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन द्वारा उनको लग रहा था कि लोगों से लूट खसोट की जा रही है, इस बात को लेकर ज्ञापन देने आए थे। उस ज्ञापन में बजरंग दल के कार्यकर्ता थे, पदाधिकारी थे, विश्व हिंदू परिषद के थे, कुछ हमारे पार्टी के पदाधिकारी थे, जिले के और मंडलों के। जो घटनाक्रम यहाँ हुआ कहीं ना कहीं हो सकता है आपस में उनकी पुलिस प्रशासन की उनकी कोई ना कोई घटना हुई होगी, लाठीचार्ज हुआ, वो घायल थे। मुझे मैं पास में ही एक धार्मिक कार्यक्रम में बैठी थी, वो लोग बुलाने गए कि भाई हमारे कार्यकर्ता बेहोश की हालत में पड़े, उनको हॉस्पिटलाइज करवाइए। मैं यहाँ आई, लेकिन जो हालात बने वो आप सबके सामने पूरा नज़ारा था। तेरह घंटा में तेरह बार लाठीचार्ज होना निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं आज भी हम इस ओर हमारा मन है कि आपके माध्यम से ऊपर सरकार तक भी बात पहुंचाऊं।
वो तो जुर्म प्रमाणित पहले धारा तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तिरपन थ्री पी एक्ट में अनुसंधान पूर्ण होकर सीआईडीसीबी से हमें पत्रावली प्राप्त हुई थी। उसमें इन धाराओं में चालान हेतु आदेश प्राप्त हो।
प्रदेश के कई जिलों में रिमझिम बारिश से मौसम सुहाना हो चुका है। थोड़ी देर हुई बारिश के बाद आमजन को गर्मी से राहत मिली। आपको तीन तस्वीरें दिखा रहे हैं, जालोर, दूदू और लूड़ी की, जहां बारिश के बाद मौसम सुहाना हुआ। बारिश की वजह से न सिर्फ इंसान बल्कि बेजुबानों को भी गर्मी से राहत मिली। तो गर्मी से लोगों को राहत मिली है। आपको बता दें कि तापमान 45 डिग्री के पार पहुंच चुका था। ऐसे में भीषण गर्मी से लोग बेहद परेशान थे, लेकिन बारिश होने के बाद मौसम अब खुशनुमा हो चला है, जिसकी वजह से लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिली। तस्वीरें आप देख रहे हैं, सड़कें लबालब भरी हुई हैं और तेज गर्मी की वजह से लोग परेशान थे। तापमान में गिरावट दर्ज की गई और मौसम सुहाना हुआ, जिसके बाद लोगों ने गर्मी से राहत मिली। तो वहीं जंगलों में बेजुबान जानवरों को भी गर्मी से राहत मिली है।
राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की कक्षा दसवीं का रिजल्ट सोमवार को तीन बजे घोषित किया जाएगा। शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला जयपुर स्थित शिक्षा संकुल के कॉन्फ्रेंस हॉल में ये परिणाम घोषित करेंगे। जानकारी देते हुए राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के सचिव श्रीमती मेघना चौधरी ने कहा कि सेकेंडरी परीक्षा के लिए इस साल दस लाख छत्तीस हजार छह सौ छब्बीस परीक्षार्थी पंजीकृत किए गए। इसी तरह प्रवेशिका परीक्षा के लिए सात हजार दो सौ उनतीस और माध्यमिक के लिए छप्पन हजार दो सौ पंद्रह परीक्षार्थी पंजीकृत किए गए। तो आपको बता दें कि सोमवार यानी कि कल दसवीं का रिजल्ट घोषित हो जाएगा और लंबे समय से दसवीं के छात्रों को इस दिन का इंतजार था। शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला परिणाम की घोषणा करेंगे और कल रिजल्ट जारी किए जाएंगे। दोपहर तीन बजे रिजल्ट जारी होंगे और साथ ही वेबसाइट पर भी रिजल्ट अपलोड किए जाएंगे। आधिकारिक वेबसाइट पर भी आप रिजल्ट देख सकते हैं। आपको बता दें कि दोपहर तीन बजे रिजल्ट की घोषणा शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला करेंगे और ऐसे में परीक्षार्थी बेहद उत्साहित हैं क्योंकि लंबे समय से दसवीं के रिजल्ट का इंतजार था और कल दोपहर तीन बजे रिजल्ट जारी किए जाएंगे। और खबर जालोर की भीनमाल से है, जहां पर भाजपा ने जिले की बदहाल सड़कों की मरम्मत, नर्मदा के बंद पड़े प्रोजेक्ट को जल्द शुरू करने और पेयजल संकट और बिजली सहित महत्वपूर्ण समस्याओं को लेकर अनिश्चितकालीन धरना शुरू किया। भाजपा के बैनर तले विशाल जनाक्रोश आंदोलन में जिला अध्यक्ष श्रवण सिंह राव के नेतृत्व में शुरू किया गया। आंदोलन में सांसद देवजी पटेल, विधायक नारायण सिंह, पूराराम चौधरी और छगन सिंह राजपुरोहित सहित भाजपा के सैकड़ों की संख्या में पदाधिकारियों ने भाग लिया। तो वहीं डिडवाना में हुई एक लाख नब्बे हजार रुपए की लूट के मामले में पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। पुलिस ने इस पूरे मामले में कार्रवाई करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार किया। मामले को लेकर थानाधिकारी ने कहा कि लूट के आरोपी की गत दिवस शिनाख्त परेड कराई गई थी। इसके बाद आरोपी को पूछताछ के बाद पीसी रिमांड पर लिया। आपको बता दें कि आरोपी एक लाख नब्बे हजार से भरा बैग लूटकर फरार हुआ था, जिसके बाद मामले में पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार किया, जबकि उसके साथ ही नाबालिग आरोपी को निरुद्ध कर लिया गया।
अजमेर के पुष्कर भयंकर सड़क हादसा सामने आया। आपको बता दें कि किनौसर घाटी के पास पीर बाबा के पास हुए सड़क हादसे में बाइक सवार दंपति प्राइवेट बस के नीचे आकर गंभीर रूप से घायल हो गया। फिलहाल घायलों को जवाहरलाल नेहरू अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहीं पुलिस पूरे मामले को संज्ञान में लेकर जांच कर रही है। और खबर अजमेर की मसूदा से है, जहां पर ट्रक और बाइक के आपस में भिड़ंत हो गई। इस हादसे में बाइक सवार दो लोग घायल हुए। घटना की जानकारी मिलते ही ग्रामीणों ने ट्रक ड्राइवर को मौके पर ही दबोच लिया। घायलों को एंबुलेंस की सहायता से अस्पताल भिजवाया गया, जहां डॉक्टरों ने घायलों को मृत घोषित कर दिया। फिलहाल मृतकों का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों के सुपुर्द कर दिया है। वहीं पुलिस ने इस पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है। तो वहीं उदयपुर से badi khabar, जहां पर आदिवासी युवक के साथ मारपीट की गई। तीन आरोपियों ने पीड़ित को जमकर पीटा। आरोपियों ने पीड़ित को शराब पीने को कहा था। पीड़ित के शराब पीने से मना करने पर उसकी पिटाई की गई। आरोपियों ने मारपीट का वीडियो भी बनाया, जिसे वायरल किया गया है। घटना के करीब आठ दिन बाद ये वीडियो सामने आया। पुलिस ने पीड़ित से संपर्क कर केस दर्ज किया और पुलिस ने इन तीनों ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरह बेरहमी से युवक की पिटाई की गई थी। आपको बता दें कि पीड़ित युवक पर दबाव बनाया गया था कि उसे शराब पीनी होगी। जब युवक ने शराब पीने से मना कर दिया तो इन तीनों आरोपियों ने युवक को जमकर पीटा। इस पूरे मामले में पुलिस ने तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मारपीट के आठ दिन बाद ये वीडियो सामने आया। आरोपियों ने खुद इस वीडियो को बनाया था और इस वीडियो को वायरल किया गया, जिसके बाद पुलिस ने इन तीनों ही आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया और पीड़ित के बयान भी दर्ज कर लिए हैं। तो युवक आदिवासी बताया जा रहा है, जिसे तीनों युवकों ने पीटा।
और मारपीट ये हुई थी, इसके कोई दारू, ये दारू का धंधा बेचते हैं, दारू के धंधे बेचते इसका ट्यूब, दारू का ट्यूब चोरी हो गई है। ये जिस दिन मैं रास्ते से जा रहे थे पैदल घर पे, ये मेरे को रास्ते से उठा लिया, फिर अंदर ले जाकर मेरे को बोला मेरा ट्यूब कहाँ?
हम्म।
मैंने बोला मैं मेरे को जान भी नहीं है, मैं जानता ही नहीं है, आपके यहाँ आते भी नहीं हूँ। ये बात हुई। फिर ये मेरे साथ में मारपीट करने लग गए।
कौन कौन थे?
ये जितेंद्र सिंह, ये रघुनाथ, ये,
हाँ। और?
ये जीतू, ये।
और खबर है श्रीगंगानगर के रायसिंह नगर से। यहाँ समेजा थाना क्षेत्र के गांव वन I W M थानी में एक युवक अपनी पत्नी के धारदार हथियारों से हत्या कर फरार हुआ। इसके बाद शव को पानी की डिग्गी में फेंककर फरार हो गया। इसके बाद सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। जानकारी के मुताबिक आरोपी पहले भी अपने भाई और एक शख्स की हत्या कर चुका है। वहीं दो माह पहले ही जमानत पर आरोपी छूटा था। फिलहाल पुलिस आरोपी की तलाश कर रही है। अलवर की बानसूर में इन दिनों चोरों का आतंक देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि कोटपुतली रोड पर तीन चोरों ने बाइक खड़ी कर बाइक को निशाना बनाया। गाड़ी चोरी की घटना सीसीटीवी में कैद हुई। बानसूर में पिछले दो सप्ताह के अंदर दूसरी बड़ी चोरी की यह घटना है। इससे पहले चोरों ने दिल्ली के इंस्पेक्टर के घर में बड़ी चोरी की घटना को अंजाम दिया था। वहीं चोरी की घटनाओं से पुलिस गश्त पर सवाल खड़े हो रहे हैं। साथ ही लगातार बढ़ रही चोरी की घटनाओं से ग्रामीणों में भी आक्रोश है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए India News.